आज की इस वीडियो में आपको Bihar LRC की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस आज के डेट में रिलीज़ की गई है। बहुत बड़ी अपडेट है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है जरूर से लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले जो भी सारी अपडेट होंगी इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। सभी मैं वैकेंसी जो भी नोटिस आएगी इस वैकेंसी से रिलेटेड राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जो बिरासी चौवालीस पोस्ट के लिए जो वैकेंसी आई है इसमें सभी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी जब तक आपकी ज्वाइनिंग होगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, टेलीग्राम चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर रहिए, वहाँ पर आपको जो भी सारी लिंक्स पीडीएफ आती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं आज के डेट में चार ग्यारह दो हज़ार बाईस के डेट में नोटिस जारी की गई है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की तरफ से, पत्रांक तीस तीस सौ चौरासी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। इसमें आपको यहाँ पर दिया गया है प्रेषक में सेवा में यहाँ पर IT manager जो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का है। इसमें आपको कुछ दिन पहले पता होगा इसका फॉर्म स्टार्ट हुआ है और उसमें फॉर्म भरने में बहुत सारी खामियां पाया गया था, जिसमें मैंने भी टेलीग्राम पे आपको बोला था कि जो भी सारा डिटेल्स है आपका जो भी सारा एरर आ रहा है फॉर्म भरने में दिक्कत परेशानी हो रही है वो एक मेल करके आप लोग जो इसका ईमेल एड्रेस था उस पर सेंड कीजिए। तो उसी पर अभी एक्शन लिया गया है, जिसमें कि इसमें आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन में करने में आ रही समस्याओं के निराकरण के संबंध में आवेदकों द्वारा राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के वेबसाइट पर बहुत सारे मेल प्राप्त हुए। उन्हीं को देखते हुए यहाँ पर उपरोक्त आ रही समस्याओं के संबंध में दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पूर्वाह्न में जूम के माध्यम से जो इसका अध्यक्षता बैठक किया गया, बैठक में जो भी सारा दिक्कत था सभी पर विचार विमर्श किया गया और उनका निष्पादन करते हुए इसका जो सॉफ्टवेयर जो डेवलपर है उनको कांटेक्ट किया गया और उसको सभी कुछ बताया गया। तो जिसमें कि अभी इसमें एफ ए क्यू रिलीज़ की गई है फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, जिसमें कि आप लोग अपना जो भी डाउट था वो क्लियर हो सकता है। इसमें नीचे में दिया गया अतः निर्देशित किया जाता है कि पत्र के साथ संलग्न मार्गदर्शिका को विभागीय वेबसाइट पर अपलोड करने की कार्रवाई की जाए। तो इसका जो एफ ए क्यू है वो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है, जो कि एनेक्सर वन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। Guideline for applicants while filling the application form, जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अपना फॉर्म ऑलरेडी सबमिट कर चुके हैं वो लोग जो आने वाले चार दिन का विंडो होगा जिसमें आप अपना सुधार कर सकते हैं। अगर आपको कुछ दिक्कत परेशानी हुई होगी या एरर हुआ होगा तो आप उसको आगे आने वाले चार दिन में सुधार कर पाएंगे। और जो लोग अभी तक फॉर्म फिल नहीं किए हैं तो आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद जाइएगा फॉर्म फिल करने के लिए। जिसमें कि यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत थी कि C G P A grade system को कैसे उसमें एंटर किया जाए। आपको पता होगा जब फॉर्म फिल करते होंगे तो आपको सभी सेमेस्टर का मार्क वहाँ पर डालना था, कितना टोटल मार्क है उसमें कितना आपको मार्क आया है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको सी जी पी ए सिस्टम या S G P A system में उनका मार्कशीट में मार्क आया है, तो उनको तो टोटल पॉइंट टोटल नंबर और उसमें कितना आपको आया है वो तो उसमें मेंशन नहीं है, तो उसी को यहाँ पर रिजॉल्व किया गया है। ये तरीका आप लोग अपना सकते हैं इसको चेंज करने के लिए। लेकिन पिछले वीडियो में मैंने भी आपको बताया था कि सभी का जो भी आप, आपका अलग अलग इंस्टीट्यूट है उनका अलग अलग चेंज करने का नियम है, जो कि अलग अलग इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी के अनुसार वेरी कर सकता है। तो जो भी आपका इंस्टीट्यूट है उसमें आप कांटेक्ट कीजिए, उसमें क्या फार्मूला है सीजीपीए को ग्रेड सिस्टम को आपका परसेंटेज में कन्वर्ट करने का क्या फार्मूला है, आप अपने जो भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी है उनसे कांटेक्ट करके ये पता कर सकते हैं, आपको बता दिया जाएगा। या आपके मार्कशीट के पीछे में भी ये मेंशन रहता है, आप लोग अपना मार्कशीट को पीछे उल्टा करके चेक कर सकते हो, उसमें अगर लिखा है तो उस अनुसार से अपना जो टोटल मार्क आया उसमें एक सौ फिल कीजिए और आपका जो ग्रेड पॉइंट को कन्वर्ट करके जो भी आपका परसेंटेज बनता है उसको अगर 87.5 परसेंट बनता है तो ऑब्टेंड मार्क में 87.5 आप वहाँ पर फिल कीजिए। तो ये इस तरीके से आप लोग अपना जो भी सेमेस्टर वाइज डिटेल्स है इसको फिल कर सकते हैं। दूसरा नंबर जो यहाँ पर पॉइंट है कि सेमेस्टर वन और two details not available due to lateral entry. जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो एल से डिप्लोमा करते हैं उन लोगों को पता है उन दो ही ईयर का डिप्लोमा होता है, तो उनका आपका जो सेम है वो थर्ड सेम से चालू होता है, तो उनको बोला गया है कि आप थर्ड सेम से ही अपना जो भी डिटेल्स है डालिए। पहला जो आपका कॉलम है उसमें थर्ड सेम सेलेक्ट कीजिए, उसमें उसका डिटेल्स डालिए और जो भी आपका सपोर्टिव डॉक्यूमेंट उसको मार्कशीट वाले सेक्शन में अपलोड कीजिए। यानी कि अगर आप लोग डिप्लोमा लेटरल एंट्री से किए हैं तो आपका दो ईयर का आपका एग्जाम होगा जिसमें चार सेमेस्टर होंगे, तो ओनली आपको चार सेमेस्टर का जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको अपलोड करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपका पॉइंट है कि semester wise details not available and institute year wise marksheet. बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिसमें कि सेमेस्टर वाइज डिटेल्स नहीं दिया गया है, उसमें ओनली फाइनल ईयर जो भी आपका ईयर है, जैसे कि डिप्लोमा तीन ईयर का होता है तो फर्स्ट ईयर का मार्क होगा, सेकेंड ईयर का मार्क होगा, थर्ड ईयर का मार्क होगा। तो इस केस में आपको पहला कॉलम को सिलेक्ट करना है और उसमें फर्स्ट ईयर सिलेक्ट करना है या फर्स्ट सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपका जो फर्स्ट ईयर का जो मार्कशीट है उसका डिटेल्स डालना है। उसके बाद एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, आपको काउंसलिंग के टाइम में एफिडेविट बनवा करके लाना है अपने इंस्टीट्यूट से कि हम जो आपका जो इंस्टीट्यूट है वो year year wise result publish करता है, प्रोवाइड करता है। ये आपको एफिडेविट बनवाना है उस कॉलेज से, वहाँ पर जा करके आप लोग ये बनवा लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है चार नंबर में, नेक्स्ट पॉइंट में पीजी वालों के लिए डिटेल्स दिया गया है, तो जो भी कैंडिडेट होंगे वो अपना देख लीजिएगा। उसके बाद पाँच नंबर पॉइंट में है कि यूएएन और ईपीएफ नंबर आपको डालना है। आपको जब फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो पर्सनल डिटेल्स में आपको ये मांगा गया है, लेकिन ये सभी के लिए मैंडेटरी नहीं है, ये बस उसी के लिए मैंडेटरी है जो एक्सपीरियंस क्लेम करेंगे। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो एक्स, जिस फॉर्म में एक्सपीरियंस ज़रूरी है, जैसे कि एस एस कानूनगो और एस एस ए एस ओ, इसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत है, तो इसमें जब आप अप्लाई करने जाओगे तो वहाँ पर आपको यू ए एन या E P F number mandatory है, वो आपको डालना होगा। तो वो जो भी कैंडिडेट का के पास एक्सपीरियंस होगा उसके पास ये नंबर होगा, वो ज़रूर से डाल दीजिएगा। उसके बाद जो भी एस एस ए, जो special survey I mean diploma fresher वाले हैं, उनको ये नंबर डालना ज़रूरी नहीं है, उसको आप इसको खाली छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है क्लर्क वालों के लिए। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो क्लर्क के पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो डिप्लोमा इक्विवेलेंट है ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड के, तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो ट्वेल्थ के जगह डिप्लोमा का मार्कशीट अगर डालना चाहते हैं या उसका डिटेल्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। इसमें उसको लिखा गया है कि since diploma is equivalent to twelfth one can fill diploma details. तो आप अपना जो ट्वेल्थ के जगह डिप्लोमा का भी डिटेल्स फिल कर सकते हैं कलर के पोस्ट पे। तो अगर ऐसे कैंडिडेट जो ग्रेजुएशन कर रखे हैं और डिप्लोमा कर रखे हैं, डिप्लोमा पर से ग्रेजुएशन कर रखे हैं, तो वो लोग आप अपना डिप्लोमा का सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। अगर आपका ट्वेल्थ और डिप्लोमा दोनों है तो उस केस में जिसमें ज़्यादा मार्क है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, जिसमें बहुत सारे ऐसे मार्कशीट या सर्टिफिकेट हैं जिसमें सर्टिफिकेट नंबर अवेलेबल नहीं है। मार्कशीट या जो सर्टिफिकेट है वो उस पर सर्टिफिकेट नंबर अवेलेबल नहीं है। उसके उस केस में यहाँ पर बताया गया है कि enter enrolment number in the field of marksheet number. तो जो भी मार्कशीट के नंबर के जगह पर आपका जो भी रोल नंबर है या इनरोलमेंट नंबर है या रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो भी उसमें आपको मार्कशीट या सर्टिफिकेट में दिख रहा है उसी को आपको इंटर कर देना है। और साथ में एफिडेविट ज़रूर से बनवा करके लाना है कि आपका जो काउंसलिंग के टाइम में कि जो आपका इंस्टीट्यूट है वो does not provide certificate number on marksheet, ये लिखा होना चाहिए एफिडेविट में कि आपका जो इंस्टीट्यूट है वो सर्टिफिकेट पे या मार्कशीट पे जो सर्टिफिकेट नंबर है वो प्रोवाइड नहीं करती है। तो ये काउंसलिंग के टाइम में ज़रूर से लेकर के जाना होगा। उसके बाद नेक्स्ट जो एट नंबर का पॉइंट है, इसमें ये लिखा गया है कि due to error in any subject of a semester two marksheet issued for the semester same semester. जैसे कि ऐसे कोई कैंडिडेट हैं जिनका कैरी लग गया है या बैक हो गया, तो उनको आप दो सेमेस्टर दो मार्कशीट होगा। एक जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में ही किसी को कैरी लग गया तो पहले तो वो होगा जिसमें कैरी लगा उसका मार्कशीट, उसके बाद जो कैरी उसका जो रिजॉल्व हुआ होगा उसका सेकेंड मार्कशीट होगा। तो इसमें यह लिखा गया है कि प्लीज़ अपलोड फाइनल सर्टिफिकेट, यानी कि जो आपका सेकेंड वाला होगा कैरी जिसमें पास हुए हैं वो वाला दूसरा सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है और उसी का डिटेल्स डालना है। तो ये भी क्लियर कर दिया गया, बहुत सारे कन्फ्यूजन थे बहुत सारे कैंडिडेट को। उसके बाद सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट नौ नंबर पॉइंट में ये लिखा गया है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो ऑलरेडी फॉर्म फिल कर रहे हैं और उनका जो name, father name, mother name, category, date of birth, सब बहुत सारे चीज़ जो है ये अगर गलती से इसमें रॉन्ग इंटर हो गया है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। जब आपका ये यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे you can change each and every details in the recertification window period. तो चार दिन का जो आपका सुधार करने का विंडो आएगा उसमें आपको ये सभी डिटेल्स आप अपना जो सभी चीज़ अपना चेंज कर पाएंगे जो भी गलत इंटर हो गया है। उसके बाद यहाँ पर दस नंबर पॉइंट में ये लिखा गया है कि मैं आधार इज़ नॉट वैलिडेटिंग. बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका आधार नंबर जो है और आधार वो वैलिडेट नहीं हो रहा है जब आप अपना आधार नंबर डाल रहे हो रजिस्ट्रेशन करते टाइम। तो इसमें ये लिखा गया है कि आपको ये मैंडेटरी है, आपको आधार वेरिफिकेशन कराना ज़रूरी है, आपका वैलिडेशन ज़रूरी है। ये बस एक ही कारण से नहीं हो सकता। अगर आपका जो नाम है जो फॉर्म फिल करते टाइम डाल रहे हैं और जो आधार कार्ड पे जो नाम है स्पेलिंग सही और डेट ऑफ बर्थ अगर सभी कुछ सेम मिल रहा है तो ही ये वैलिडेशन होगा। अदरवाइज़ अगर आपका कुछ मिसमैच है तो आप अपना आधार कार्ड को सुधार करवा सकते हैं, उसके बाद फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपका वैलिडेशन हो जाएगा।
उसके बाद नीचे में लिखा गया ग्यारह नंबर पॉइंट में technical issue like server error while final submit the application all such issue resolve. ये सभी जो इशू आ रहे थे सभी को रिजॉल्व कर दिया गया है। अभी आप लोग निश्चिंत होकर के फॉर्म फिल कर सकते हैं। बारह नंबर पॉइंट में लिखा गया कि original certificate has not been issued yet by institute, can I apply with provisional. तो यहाँ पर लिखा गया है कि yes but you have to bring affidavit regarding the same. तो आपको अगर किसी के पास ऐसे हैं जो फाइनल जो मूल प्रमाण पत्र होता है अभी तक नहीं मिला है और आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट है तो आप उससे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको काउंसलिंग के टाइम में आपको एफिडेविट बनवा करके लाना होगा कि मेरा जो मूल प्रमाण पत्र है नहीं आया था, इसीलिए हम प्रोविजनल सर्टिफिकेट से अप्लाई किए थे। तो ये था इसका detail information F A Q. I hope आप इसको समझे होंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ये जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, ज़रूर से ज्वाइन होकर रहिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में आपको लिंक दिया गया है।